General test, general test, general test क्या है ये general test? क्या हमारी राइट अप्रोच होनी चाहिए general test के लिए? क्या इसका सिलेबस है? किस तरीके से इसे अप्रोच करें कि जिससे हम लोग अपने एग्जामिनेशन के अंदर general test के अंदर अच्छे मार्क्स लेके आ पाए? क्या सही में general test को अभी से पढ़ना शुरू करेंगे तो इसके अंदर हम लोग बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे? क्योंकि यहां पे जितनी भी यूनिवर्सिटीज पार्टिसिपेट कर रही हैं CUET 2024 के अंदर, तो उसके अंदर उनके प्रीमियम जो कोर्सेज हैं उन सभी के लिए general test इंपॉर्टेंट है। सो स्टूडेंट्स, मैं वरुण गोयल आप सभी का general test मेंटर welcome करता हूं इस बहुत ही अमेजिंग से वीडियो के अंदर, जहां पे हम लोग general test से रिलेटेड हर एक चीज जानेंगे। क्या इसका सिलेबस है, क्या आपके अप्रोच की करने के तरीके होने चाहिए, किस किस तरीके से हम लोग या फिर मैं आप सभी को हेल्प करूंगा general test को टैकल डाउन करने के लिए, और हम लोग 100 परसेंटाइल कैसे लेके आएंगे general test के अंदर। सो स्टूडेंट्स, शुरू करते हैं क्लास को। सबसे पहले मैं आप सभी के साथ डिस्कस करना चाहूंगा क्या तो सिलेबस है। तो सबसे पहली चीज आप सभी के सामने मैं general test के बारे में अगर मैं बोलूंगा तो general test जो है ना, जिसको हम लोग जीटी बोलते हैं, जीटी के तीन इंपॉर्टेंट भाग हैं। सबसे पहला भाग है आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, जिसको क्यूए बोलते हैं। दूसरा भाग है आपका लॉजिकल रीजनिंग, जिसको एनालिटिकल रीजनिंग भी बोल देते हैं। और थर्ड पार्ट है आपका जीके का, एंड इसी के अंदर अगर आप बोलना चाहें तो आप करंट अफेयर्स एक और बोल सकते हैं। तो बेसिकली आपका ये चार पार्टों में डिवाइडेड है, quantitative aptitude, logical reasoning, GK and current affairs. Sir बहुत बार बता दिया आपने कि चार पार्टों में डिवाइडेड है, लेकिन मुझे चैप्टर के नाम नहीं पता, समझ नहीं आता कि क्या है इसके अंदर, क्योंकि अगर मैं ऑफिशियल वेबसाइट पे जाऊं CUET की तो वहां पे तो बिल, बिल्कुल पांच लाइनों में general test का पूरा का पूरा सिलेबस बता रखा है। तो आप बताएं कि क्या है, कौन से कौन से टॉपिक्स को हमारे को स्पेसिफिकली पढ़ना पड़ेगा कि जिसकी वजह से हम लोग उसके अंदर मार्क्स स्कोर कर पाए। सो स्टूडेंट्स, यहां पे मैं आपके लिए पूरा डिटेल्ड सिलेबस लेके आया हूं, बहुत अच्छी तरीके से देखिएगा आप लोग, चाहे इसका तो स्क्रीनशॉट भी आप लोग ले सकते हैं। तो ये अगर मैं बात करूं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की या फिर न्यूमेरिकल एबिलिटी हम बोलते हैं, तो इसके अंदर हम लोग नंबर से रिलेटेड बात करते हैं, या फिर बिल्कुल लेमैन लैंग्वेज में बात करूं ना मैं, तो दसवीं तक की आपकी गणित मैथ्स जो पढ़ी थी हम लोगों ने टेंथ तक की ना, तो लगभग सारे के सारे टॉपिक्स उसके अंदर है। जैसे कि आप सभी के सामने number system, HCF LCM, simplification, ratio proportion, partnership, average, ages, alligation and mixture, profit and loss, simple interest, compound interest, time and work, time speed, distance, clock and calendar, statistics, algebra, mensuration, geometry and data interpretation. Sir डर लग गया, दसवीं के बाद तो मैंने मैथ्स छोड़ दी थी, तो अब मैं क्या general test को बिल्कुल भी अच्छे मार्क्स नहीं लेके आ सकता, उसको बिल्कुल भी टैकल डाउन नहीं कर सकता। बिल्कुल गलत थॉट है आप सभी का। मैं आप सभी के लिए इस यूट्यूब चैनल के ऊपर तमाम बहुत सारी वीडियोस डाल चुका हूं और मैं हर एक बच्चे को यह चैलेंज करता हूं, अगर तुम मेरी क्लासेस के अंदर आओगे, रेगुलरली मेरी क्लासेस के अंदर आओगे, बिल्कुल रिलीजियसली उन क्लासेस को फॉलो करोगे ना, ऐसा हो नहीं सकता तुम्हारे को चीजें समझ नहीं आए, क्योंकि मैं आपको हर एक चैप्टर को फ्रॉम the scratch समझाता हूं, बहुत अच्छी तरीके से समझाता हूं, और जो अप्रोप्रिएट उसकी पूरी की पूरी प्रैक्टिस शीट्स होती हैं वो भी आपको देता हूं और बताता हूं what is the right approach to Solve the questions, to solve the chapter. तो आप सभी को इन सारे के सारे चैप्टर्स के लिए मैं यहां पे पढ़ा ही रहा हूं, नहीं तो हमारे पास बहुत सारे तमाम बैचेस भी हैं, जैसे आप प्रवेश में भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं, बहुत सारी जगह आप लोग एनरोल कर सकते हैं, जहां पे आपका मन करे वहां पे आप लोग कर सकते हैं। लेकिन यहां से आप सभी को सबसे best of the best content मिलने वाला है। आपके लिए यूट्यूब पे भी लाइव क्लासेस चलती हैं, जिस तरीके से पढ़ना है आप लोग पढ़ सकते हैं। थोड़ा सा इलेबोरेट मैं कर देता हूं, जैसे कि आपके पास नंबर सिस्टम से डायरेक्टली क्वेश्चंस आते हैं भैया, एचसीएफ एलसीएम कि 34 का, 36 का, 72 का एलसीएम निकाल दीजिए, इसका एचसीएफ निकाल दीजिए। एजेस के ऊपर क्वेश्चन दे देगा कि राम की एज इतनी थी, श्याम की एज इतनी थी, उन दोनों के रेशियोज दे देगा और उसके बाद की 4 साल के बाद की उनकी एज कितनी होगी। इस तरीके से सवाल आप सभी के सामने आते हैं, बहुत ही बेसिक लेवल के। मैं बोलना चाहूंगा कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स अगर आप देखेंगे ना, अद-, मतलब अगर मैं बोलूं कि 50% क्वेश्चंस तो आप लोग ना अगर एक नॉर्मल एबिलिटी अगर आपकी है ना तो उनको सॉल्व कर सकते हो, लेकिन उनकी राइट अप्रोच होनी चाहिए, क्योंकि general test के अंदर आप सभी को सिर्फ और सिर्फ एक घंटा मिलने वाला है और you have to attempt 50 questions. तो सही अप्रोच अगर आपकी होगी तभी आप लोग उन पूरे पूरे क्वेश्चंस को करके आ पाएंगे। और यस, जो हमारा टारगेट है to score 100 percentile in CUET in general test, तो हम उसे तभी अचीव कर पाएंगे। तो आप सभी को मैंने गाइड कर दिया है कि आप लोग यहाँ पे प्लेलिस्ट पड़ी है, हमारे बहुत सारे बैचेस हैं, जैसे प्रवेश 1.0 है, एक क्रैश कोर्स भी हमारा आ गया है, उसको भी अगर आप जाके एनरोल करेंगे तो वहां पे भी आप सभी के पास general test बिल्कुल स्क्रैच से पढ़ाया जाएगा और हर एक चीज बहुत अच्छी तरीके से समझाई जाएगी। इसके बाद अगर मैं बात करूंगा लॉजिकल रीजनिंग की, सर लॉजिकल रीजनिंग आज तक नहीं पढ़ी, मैं स्टेट बोर्ड से हूं, मैं ब-, आपका सीबीएसई बोर्ड से हूं, आईसीएसई से हूं, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बोर्ड हैं हमारे, लेकिन लॉजिकल रीजनिंग तो कभी पढ़ी ही नहीं सर। क्लास 10 तक की मैथ्स चलो ठीक है समझ ली, कुछ कुछ चैप्टर्स मुझे दिख-, दिखते हैं, मैं समझ गया बात को, लेकिन लॉजिकल रीजनिंग तो बिल्कुल नहीं है। क्या सर मैं इतने से टाइम में कर पाऊंगा क्या? बिल्कुल कर पाओगे। एंड मैं ये बोलना चाहूंगा कि लॉजिकल रीजनिंग के अगर तुमने सही से चीजें पढ़ ली ना तो तुम without pen and paper logical reasoning के चैप्टर्स को, लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चंस को टैकल कर रहे होंगे। एंड बस एक राइट अप्रोच पता होनी चाहिए। मतलब एक बोलते हैं ना कि जैसे कि गेम स्टार्ट करने से पहले उसकी यूजर मैनुअल अगर पढ़ लें या फिर उसमें थोड़ी थोड़ी तुम्हारे को हैक्स पता चल जाए तो तुम लोग उस गेम के अंदर बहुत अच्छे, अ, स्टेजेस तक पहुंच जाते हो। वैसा ही इसके अंदर है। इसके अंदर आपके पास एनालॉजी है, क्लासिफिकेशन है, सीरीज है, coding, decoding, order, ranking, blood relation, distance, direction, setting arrangement, non verbal reasoning, Venn diagram, syllogisms, alphabetical series, mathematical series and cubes. मतलब बहुत ही बेसिक बेसिक चैप्टर्स हैं। इनको देख के तुम्हारे को डर लग रहा होगा, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, लेकिन तुम्हारे को डरने की जरूरत नहीं है। डरना नहीं है, करना है। फिर से बोलूंगा, डरना नहीं है, करना है। हमारे को 100 परसेंटाइल लेके आनी है, ठीक है। तो आप सभी के लिए भी यहां पे cuet wallah की प्लेटफॉर्म के ऊपर मैंने तमाम बहुत सारी वीडियोस डाल रखी हैं आपके लॉजिकल रीजनिंग के लिए, तो उनको भी जाके चेकआउट कर सकते हो। मेरी क्लासेस के अंदर लाइव आके मुझसे पूछ सकते हो कि सर ये वाला सब्जेक्ट, ये वाला टॉपिक कब कराओगे या फिर कब करा चुके हो, तो मैं वो वाली प्लेलिस्ट देख लेता हूं जाके। और नहीं तो अभी एक और क्रैश कोर्स शुरू हुआ है हमारा, तो उसमें भी आप लोग आके कर सकते हैं और बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई कर सकते हो। तो लॉजिकल रीजनिंग भी सबसे ईजीएस्ट पार्ट, सच्ची बता रहा हूं ऐसा बड़ा भाई, सबसे ईजीएस्ट पार्ट है, बहुत ज्यादा मेहनत नहीं लगेगी, बस इसके अंदर प्रैक्टिस लगेगी भाई, प्रैक्टिस लगेगी, है ना। प्रैक्टिस करते रहेंगे, क्वेश्चंस को जल्दी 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 आंखों के सामने से निकालते रहेंगे और हम लोग लॉजिकल रीजनिंग के अंदर बहुत अच्छे मार्क्स लेके आएंगे, राइट। इसके बाद की अगर मैं बात करूं तो आप सभी के सामने जनरल नॉलेज है। इसके अंदर बहुत सारे बच्चों के कॉन्फ्लिक्ट हैं, सर मैं तो साइंस का स्टूडेंट हूं, मैं तो कॉमर्स का स्टूडेंट हूं, मैं तो आर्ट्स का स्टूडेंट हूं। तो साइंस वाले स्टूडेंट को लगता है हिस्ट्री ज्योग्राफी पढ़नी पड़ेगी, पॉलिटिकल साइंस पढ़नी पड़ेगी, पॉलिटिकल साइंस पढ़नी पड़ेगी। नहीं पढ़नी पड़ेगी, लेकिन उस डेप्थ तक नहीं पढ़नी तुम्हें, तुम्हारे को कुछ कुछ चीजें पढ़नी है, बेसिक बेसिक चीजें जो कि एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग को पता होनी चाहिए कि क्या आपके मुगल महाराजा के बारे में पता पूछ लिया जाएगा कि कौन सी कौन सी जो आपकी दिल्ली सल्तनत थी उनकी पूरी की पूरी क्रोनोलॉजी पूछ ली जाएगी कि कौन से शासन में, किसके शासन में ये फलानी चीज आई थी। तो ये सारी की सारी बेसिक बेसिक चीजें पूछी जाएंगी। यूपीएससी का एग्जाम नहीं होने वाला तुम्हारा कि पूरा डिस्क्रिप्टिव पेपर होने हो रहा है या फिर बहुत ज्यादा लॉजिकल चीजें नहीं पूछी जाती। Directly cut to cut questions, directly cut to cut questions. तो आप सभी को जो मैं शीट्स दूंगा, पीडीएफ दूंगा, हर एक चीज वहां से डायरेक्टली आती है। मैं तो अपने प्रवेश बैच के अंदर बच्चों को जो पीपीटीज दे रखे ना, मैंने बोला है इन्हें वर्ड टू वर्ड पढ़ लो और तुम लोग एग्जामिनेशन के बाद आके बोलोगे सर कि आपकी इस पीपीटी से सवाल आया है। मैं इसलिए ही कह रहा हूं, बहुत कंसाइज वे में मैंने आप सभी को हर एक चीज दे रखी है, इन्हें जाके चेकआउट कीजिएगा और डरना नहीं है भाइयों इसों से, इन चीजों से। और करंट अफेयर्स की अगर मैं बात करूं तो करंट अफेयर्स आप लोग लगभग छह महीने का पढ़ना शुरू कर दो, नवंबर 2023 से पढ़ना शुरू कर दो। और मई का अगर मई में, हाँ मई में अगर पेपर होता है तो ठीक है, मई तक पढ़ेंगे, नहीं तो जून में होगा तो जून तक तो पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। नवंबर 2023 से पढ़ना जरूर से शुरू करेंगे आप लोग, ठीक है। अब सर पढ़ना कैसे, आपने कोर्स तो बता दिया, पढ़ना कैसे। देखो सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आप सभी के लिए क्या होती है, रेगुलर टॉपिक रिवीजन। देखो जैसे कि क्वांट के लिए ना बच्चों को थोड़ा सा दिक्कत होती है, थोड़ा सा फ्रिक्शन है बच्चों के बीच में। मेरे को बहुत टाइम लग जाता है बच्चों के बीच से ना फ्रिक्शन हटाने के लिए कि नहीं, बच्चों को लगता है कि नहीं मैं नहीं कर सकता, लेकिन मैं बोलता हूं मेरी क्लास के अंदर आ जाओ तो कर लोगे। बच्चा बोलता नहीं नहीं कर सकता, मैं बोलता हूं आ जाओ कर लोगे। बच्चा बोलेगा मैं आऊंगा ही नहीं, मैं कर ही नहीं सकता। मैं बोलूंगा एक बार आगे तो देखो। तो मतलब इस खींचातानी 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 में ही ना बहुत सारा टाइम गुजर जाता है। लेकिन एक बार जब बच्चा क्लास के अंदर आ जाता है तो उसको चीजें बहुत अच्छी तरीके से समझ में आती है और उसका ये क्वांट सिलेबस बहुत अच्छी तरीके से कवर भी होता है और उनका सबसे ज्यादा फेवरेट हो जाता है। तो इसी वजह से आपको रेगुलर टॉपिक रिवीजन करना पड़ेगा। एक बार टॉपिक खत्म हो गया उसके बाद भी उसको रिवाइज करो, बार बार रिवाइज करो। जो मैं डीपीपीज दे रहा हूं, जो मैं आपको क्वेश्चंस दे रहा हूं, जो मैंने क्लास के अंदर पीपीटी कराई है, उसके क्वेश्चंस को वापस से रिवाइज करो कि किस तरीके से सर ने किया है, क्या आप, आपको लॉजिक्स दिए थे, क्या मेथड दिए थे, उस तरीके से करेंगे तो डेफिनेटली आप सभी को बहुत अच्छी तरीके से चीजें याद भी हो जाएंगी और रिवाइज भी हो जाएंगी आप सभी की। प्रैक्टिस आपको मोर एंड मोर, जितनी प्रैक्टिस करोगे, जैसे कि मैंने आपको रीजनिंग के अंदर बताया, रीजनिंग के अंदर कॉन्सेप्ट्स बहुत लंबे चौड़े नहीं है, है ना, कॉन्सेप्ट्स बहुत लंबे चौड़े नहीं है। आपको रीजनिंग के अंदर सिर्फ और सिर्फ सोलली आपको प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस कहां से करनी है सर?
मैं आपको बताऊंगा। मैं आपको पीपीटीज दे रहा हूं, डीपीपीज दे रहा हूं, और नहीं तो आपको एक्सक्लूसिवली प्रैक्टिस करनी है ना तो आप लोग पीडब्ल्यू पब्लिकेशंस की general test की बुक जो कि अमेजॉन पे और फ्लिपकार्ट पे नंबर वन रैंकिंग पे है तो उसको भी ले सकते हो, वो आपकी कॉल है। लेकिन मैं अपने एंड से हर एक चीज तुम्हारे को प्रोवाइड कर रहा हूं, राइट। और फिर क्या है, सिक्स मंथ करंट अफेयर्स मैंने आपको बताई दिया है, और स्टैटिक जीके के लिए भी वो वाली बुक है, नहीं तो मैं जो वाली पीडब्ल्यू पब्लिकेशन की, नहीं तो मैं आप सभी को अपने क्लासेस के अंदर हर एक चीज बताऊंगा ही। सो स्टूडेंट्स आई होप आप सभी को ये सारी की सारी चीजें मैंने बता दी हैं, आप लोगों को चीजें क्लियर हुई होंगी। एक चीज मैं बोलूंगा, अपने ऊपर भरोसा रखो, कर लोगे तुम लोग, लेकिन हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन तुम्हें देना पड़ेगा। अभी एक नया सब्जेक्ट है, नई जर्नी शुरू कर रहे हो तो डेडिकेशन दे दो। इन बचे हुए दिन के अंदर भी हम लोग मार्क्स लेके आ सकते हैं और लेके आएंगे, इस चीज की गारंटी दे रहा हूं, श्योरिटी दे रहा हूं मैं आप सभी को। और जब देखना इसी चैनल के ऊपर ना, जब टॉपर्स का इंटरव्यू चल रहा होगा ना आफ्टर your CUET 2024 रिजल्ट, तो यहां पे मैं बताऊंगा तुम्हारे को, इस उसको प्रूफ करूंगा, भविष्यवाणी यहां पे खड़ा होकर बोल रहा हूं मैं कि वहां पे भी बच्चे बोलेंगे यस कि सर आखिरी के दिनों में पढ़ के आपकी सही गाइडेंस देख के general test के अंदर हम इतने अच्छे मार्क्स लेके आ गए हैं। तो आप लोग भी अगर अभी भी भटक रहे हो general test के लिए तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी से हाथ पकड़ लो और definitely we will score hundred percentile in general test. हाथ पकड़ोगे तो डामाडोल नहीं करना है कि कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर, नहीं, एक बार हाथ पकड़ लिया ना तो आप लोगों को आपकी ड्रीम यूनिवर्सिटी तक पहुंचा के ही मैं दम लेने वाला हूं। सो स्टूडेंट्स आई होप आप सभी को सारी की सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। तो यहीं पे इस सेशन को एंड करते हैं, और कोई भी डाउट होगा do leave a comment in the comment box. मैं आप सभी के कमेंट्स का रिप्लाई करता हूं, देखता हूं और आप सभी को सजेस्ट करता हूं कि किस तरीके से आप लोग अपनी CUET 2024 की जर्नी को बहुत अच्छी तरीके से और बहुत ज्यादा स्मूथ कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स मैं यहां से आप सभी से अलविदा लेता हूं। Till then bye bye, take care and do leave a comment in the comment box. जय हिंद बच्चों।